मत्रपुर्देश सरकार उजयन में सेहस्थ दोहजार अठाइस की तैयारी में जुट गई है मुख्यों मदरी डॉक्टर मुहन यादव ने उजयन दौरे के दौरान सेहस्थ मेला कारेले में पत्रकारों से बात की उन्होंने कहा कि उजयन भी धार्मिक नकरी है और इसलिए इसे हरित्वार की तरश पर विक्सित किया जाएगा साधू, संत, महंत और अखारों के लिए इस्थाई आश्रम बनाए जाएंगे ये सभी कारे उजयन विकास प्राधिकरन दौरा किये जाएंगे और साथ ही सीम डौक्टर मुहन यादव ने आगे कहा कि सिहंस्त के दौरान आइस्थाई टैंट और सड़क मार्क बनाए जाते हैं प्राक्रतिक आबदा के चलते दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और इसलिए अब इन निर्मानों को इस्थाई किया जाएगा सिहंस्त शेत्र में बिजली पानी सड़क की इस्थाई व्यवस्ता होगी इस्थाई ब्रिज फोर लेन और सिक्स लेन मार्क भी बनाए जाएंगे तो सिहंस्त दोहजर अटाइस की तैयारी में जुट चुकी है मध्यपृदेश की मोहन सरकार बदादे की सादू संतों को सियम मोहन यादव ने सौगात भी दी और साथ ही बदादे की अब उज्जैन में इस्थाई निर्माड होगा इस्थाई नहीं होगा बलकि इस्थाई निर्माड होगा उज्जैन में सब कुछ धार्मिक दरश्टी कोंड से होगा ये बात भी कही मुख्युमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मदादी के हरिद्वार के तरह उजयन में संतों के लिए इस्थाई आश्रम भी बनेंगे के महाकाल के महालोग टू के लोकारपन के बाद जिस प्रकार से हमारे सरध्धालूओं का आवगमन बड़ा है खास करके धार्मिक सरध्धालूओं का एक नया लोक बना है और लगबग लगबग वाज क्रोड से ज़्यादा धार्मिक यात्री हमारे उजयन आ रहे है उजयन के सभी देवस्थानों के दर्सन के लावा उजयन में बहुत सारी घटनाओं उसे बहुत सारे कारण से लोग अपने आपको पूरे देश के और दुनिया के लोगों का आवागमन का फ्लो बड़ा है ऐसे में सादू संत भी बड़ी संख्या में अपना आस्रम बना कर उजयन में रहते ही हैं लेकिन अब उनके लिए भी आने वाले समय में हरिद्वार की तरज पर उजयन में एक पुरा धार्मिक परिटन को बड़ावा देते जैते सादु संतों के भी इस्थे आस्रम को उज्जेन में जगा दिलाने का उनका अपना सभी प्रकार के सादु संतों के साद उज्जेन की भी गरीमा गोरो बड़े इस दिसा में सरकार ने काम प्रारंब किया है और ये बात तो सही है कि उज्जेन की तो पहचानी सादू संतों के साथ में है हमारे संत, महंत, महामनलिश्वर, संक्राचारी इनकी गोरो गर्मा पस्तिती हजारो साल से उज्जेन की प्रतिष्टा बढ़ाती आई है ऐसे में सोवाई करूप से हम सब का फर्ज बनता है विकास के मामले में हमारी सरकार उज्जेन में सादू संतों के लिए परमानिंट एक तरसे धार्मिक नगरी का कुछ हिस्सा उनके लिए भी पूरा बनाया जाए इसलिए उज्जेन विकास प्राडिकन के माद्यम से अगर भूमी चाहेंगे तो हम परियाद भूमी उज्जेन में उपलब्द कराएंगे और वो अपना आसरम स्वयम बना इसके लिए हम उस आवशे ग्रूप से मूल इंफ्रास्ट्रक्टर पर काम कर रहे हैं जैसे सड़क, पुल, नाली, बिजली और आवागमन के सभी मार्ग उज्जेन से जाने आने वाले, फोर लेन, आवशेक्ता परियाद इसक्स लेन और इस प्रकार की सुईधा जुटारा है जिसके कारण से भार्मिक परेटन के लिए उनके साथ माने वाले भक्तों को भी कोई कर्ष्टर नहीं हो और योजना भी इतने अच्छी प्रकार से बन कर रहे हैं कि जैसा हरिद्वार में जब कुम्ब मेला काहिजन होता तो महा अधिकांस सादु संत महामन लेश्वर अपने अपने आस्रमों से उस पूरे कुम्ब में अपनी उपस्तिती दर्ज कराते हैं या सबी गतिविदियों को संचालित करते हैं आज हमारे हाँ दोखजर अठाइस में सिवहस्त होने वाला है तो सबाई गुरूप से हमने अपने बाकी निर्मान कारी चालू किये हैं लेकिन हम भूमियों पलब्द करा करके इस्ठाई निर्मान की परमिसन जिला प्रसासन के माद्यम से जिजियोजना से चालू करा रहा ह है ता कि सादू संत भी अपने आस्रमों का विस्तार कर सके विकास कर सके इस्ठाई रूप से वो उज्जेन में भी अपने आस्रमों की एक तरह से जगा नियत करते हूँ अपना गत्वीदी प्रारंब करें मैं उम्मित करता हूँ कि ये योजना के माद्यम से उज्जेन की गरिमा और बढ़ेगी और खास करके जब सिम्हस्त होता था तो आज था ही निर्माण जब हमारे दोरा टेंट सिटी बनाते हैं तब आधी तूफान बारिस के कारण से हर बार टेंट उड़ जाते हैं बाद में तकलीफ आती है या टेंपरेरी एक्विजेशन करने के कारण से क नया नागर बनाने का एक हमने योजना बनाई है मेरी अपनी और से इस अवसर पर आप सबके माध्यम से संदेज विजना चाहूंगा के पहले हमारे सादू संत महामन लेश्वर सभी अखाड़े के लोग जो अपना केम्प लगाते हैं उनके लिए भी व्यवस्ता रहेगी और वो केवल सिम्हस्त नहीं पूरे साल इस पकार की गतिविदी संचालित करें हर साल वो अपनी व्यवस्ताओं का हिस्ता बनाएं स्रीमत भागवत का पारायंट साथ दिन तक करने की परंपरा सी बनी है और कई सारे लोग अपने अपने आस्रन में आज भी इस्तिती है कि उज्जेन में चार से पांच लाक लोग प्रती दिन उज्जेन में रहते हैं ऐसे में उनके सारे प्रबंधन करने की जबापडरी हमारी है इसे के साथ से हम एक और इसमें योजना बनाई है साधुसंतों काती रिक्त सभी सामाजिक संस्ता सभी प्रकार के इन तरह की गत्विदियों को संचालित करने वाले सनातन धर्मियों के लिए भी परियाप रूप से भूखंड हम रखने वाले ताकि यहां धर्मसाला है, अन्नच्छेत्र या अपनी इस प्रकार की गत्विदि जो हमारे इस सनातन धर्मियों भूस्ताओं में आवर्शक होती है उनके लिए धर्मसाला वगारा बनाने के लिए स्कूल, कालेज, हास्पीटल या जन्चिवा के बुरद्दासरम या जो है इस प्रकार के काम करना चाहिए जो जनहिते सी काम है, समाजहिते सी काम है इन सब के लिए परियाद लुकूमी का प्रबंदन हमने किया है हमने इसमें कलपना किये कि इस पूरे छेतर में किसी भी हलत में निजी या कमर्सियल गतिविदी को हम नहीं करने देंगे इसका हमने प्रतिबंद रखने के भी प्रावधान की है लेकिन ये धर्मी गतिविदियों को बड़ावा देने के दिस्था में मदविद सब्सकार बड़ा कदम उठा रही है मेरी अपने और से इस योजना की आप सब को बढ़ें